अस्सलाम वालेकुम friends and welcome to my YouTube channel. आज हमारी 7th class है क्रिप्टो बेसिक कोर्स की और इसमें हम सीखेंगे कि spot trading क्या होती है। spot trading का कॉन्सेप्ट जो है वो आज क्लियर करूंगा, प्रैक्टिकल जो है वो हम आने वाली नेक्स्ट वीडियो में करेंगे जब हम अपना अकाउंट जो है वो किसी सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर बना चुके होंगे, उसमें मैं आपको जो है वो spot trading करना कम्प्लीटली सिखा दूंगा। आज की इस वीडियो में आप एक कॉन्सेप्ट जो है वो अपना क्लियर कर लें कि spot trading क्या है और इसमें क्या क्या चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, और इसके बाद इंशाल्लाह हम फ्यूचर और मार्जिन ट्रेडिंग की तरफ चलेंगे और इसी तरह हमारा जो कोर्स जो है वो चलता जाएगा, एडवांस लेवल की तरफ हम बढ़ते जाएंगे आहिस्ता आहिस्ता। क्रिप्टो बेसिक कोर्स की प्रीवियस वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो उन सभी के लिंक्स जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे विद टाइटल। जो सी वीडियो आप देखना चाहते हैं टाइटल पढ़कर उसका नीचे लिंक होगा, आप लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लें, नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है उस पर क्लिक करें, साथ में बने बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन दबा दें ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको सबसे पहले मिलती रहें। और टेलीग्राम का ग्रुप अगर हमारा ज्वाइन नहीं किया हो जहां आपको अपडेट्स, न्यूज़ और सिग्नल्स मिलते हैं जिनको आप फॉलो करते हुए अच्छा वाला प्रॉफिट जो है वो गेन कर सकते हैं, तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उससे क्लिक करके आप हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लें ताकि आप प्रॉफिट गेन कर सकें। तो सबसे पहले मैं रियल लाइफ की एक एग्जांपल दूंगा आपको, उसके बाद जो है वो हम spot trading को समझेंगे। मैं यहाँ गोल्ड को लेकर चलता हूँ, सोना जिसे हम बोलते हैं। गोल्ड को आप किसी सोनार की दुकान पर जाकर ख़रीदना चाहते हैं तो गोल्ड को ख़रीदने के लिए आप जो है वो सोनार के पास जाते हो और उसे बोलते हो कि मुझे 1 तोला सोना चाहिए 1 लाख रुपए के एवज़। उसका उस दिन का रेट 1 लाख रुपया है और आपको 1 तोला सोना मिल जाता है। आप ख़रीद के अपने पास रख लेते हो और उसको एक महीने बाद देखते हो वो 1 तोले की सोने की कीमत जो है वो 50,000 रुपये रह जाती है। मीन्स कि आपको 50% लॉस, 50,000 का नुकसान हो गया आपको। आप क्या करते हो कि उसको तब बेचते नहीं, उसको सेल नहीं करते। आप कहते हो कि अगर इसका रेट नीचे आया तो हो सकता है एक महीने बाद या 2 महीने बाद इसका रेट ऊपर चला जाए, दोबारा वापस जो है वो 1 लाख या 1 लाख से भी ऊपर चला जाए। तो आप क्या कहते हो, उसको नहीं सेल करते, अपने पास उसको सोने को संभाल के रखते हो। 2 महीने गुजरते हैं तो उसका वही जो 1 लाख पर आपने परचेज़ किया था और फिर 50,000 पर उसका रेट गया, वही अब दोबारा जो है वो 1,20,000 का 1 तोला सोना जो है वो हो चुका है। आपका वो सोना जो है उसका वज़न भी एक है, उसकी जितनी क्वांटिटी है वो आपको मिली है वो बराबर है, उसमें कोई भी ना उसमें कोई कमी आई है और ना ही वो ज़्यादा हुआ है, वो 1 तोला ही है उसका वज़न। अब यहाँ रेट की बात करें तो रेट्स जो हैं वो कम भी हुए, 50,000 पर गया, फिर दोबारा 1,20,000 पर आ गया। अब 1,20,000 ये 2 महीनों बाद आया, मीन्स कि आपको इसमें 20% प्रॉफिट मिल रहा है, आपका 20,000 का इसमें प्रॉफिट हो रहा है। तो आप क्या करते हो, आप प्रॉफिट बुक करना चाहते हो, आप वापस उसी सोनार की दुकान पर जाते हो जो गोल्ड जो है वो अगेन आपसे ख़रीद लेगा। आप जाकर उसे बेच देते हो 1 तोला सोना और आपको जो है वो 1,20,000 मिल जाते हैं। इसमें आपको प्रॉफिट कितना हुआ, 20,000 का, 20,000 का प्रॉफिट जो है वो आपको हुआ। अब आ जाते हैं spot trading में। spot trading में ये होता है कि आप सेम एज it is किसी एक्सचेंज में जाते हो, सेंट्रलाइज हो सकती है, डिसेंट्रलाइज भी हो सकती है। उधर आप जाकर ये कॉन्सेप्ट जो डिसेंट्रलाइज और सेंट्रलाइज का कॉन्सेप्ट है ये ऑलरेडी मैंने क्लियर किया हुआ है। आप यहाँ जो है वो आई बटन पर क्लिक करके इसको देख सकते हैं। अब आप एक्सचेंज पर जाकर अपना कोई भी क्रिप्टो का कॉइन ख़रीदना चाहते हो, एग्जांपल मैं ले लेता हूँ बिटकॉइन की। बिटकॉइन आपको मिल रहा है 40,000 रुपये का। एग्जाम्पल दे रहा हूँ, आपने रियल लाइफ में कंसिडर नहीं करना। 40,000 का आपको मिल रहा है, आप क्या करते हो, एक बिटकॉइन ख़रीद लेते हो। एक महीने बाद उसकी प्राइस जो है वो 30,000 हो जाती है। मीन्स कि आपको जो है वो उसमें 10,000 का लॉस हो गया। लेकिन बिटकॉइन एक ही रहेगा, बिटकॉइन कम या ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन उसकी जो प्राइस होगी वो ऊपर नीचे होती रहेगी। आप क्या करते हो, आप उसको सेल नहीं करते। आप एक बिटकॉइन को 3 महीने के लिए अपने पास रखते हो। 3 महीने के बाद बिटकॉइन की प्राइस जो है वो वापस ऊपर चली जाती है और जिस रेट पर आपने उसको ख़रीदा होता है, 40,000 पर आपने ख़रीदा था, वो उससे भी ऊपर चला जाता है। मीन्स टू से कि 50,000 पर अगर वो चला जाता है तो आप उसको तब सेल करने जाओगे तो आपको 10,000 का प्रॉफिट होगा। आपने बाय किया था 40,000 पर, उसकी प्राइस 30,000 पर आई, आपने वेट किया, उसको अपने पास रखा, उसको सेल नहीं किया। अब 2-3 महीनों बाद उसकी प्राइस जब आपकी बाइंग प्राइस से भी ऊपर चली गई, अब आप उसको जब दोबारा से सेल करने जाओगे तो आपको उसमें से 10,000 का प्रॉफिट मिल जाएगा। आपने 40,000 पर लिया और 50,000 पर उसको सेल कर दिया, आपको उसमें 10,000 का प्रॉफिट हुआ। अब यहाँ आपको दो चीज़ें जो देखने को मिलेंगी। फर्स्ट ऑफ ऑल, गोल्ड की तरह इसका जो भी वज़न है या इसकी जो क्वांटिटी है वो सेम रहेगी, वो ज़्यादा नहीं होगी ना ही वो कम होगी। बट इसमें आपको फ़ी पे करनी पड़ेगी। जिस तरह आप गोल्ड ख़रीदने जाते हो तो वहाँ आपको जो है वो फ़ी पे करनी पड़ती है। गोल्ड वाला जो है सुनार आपको कहता है कि भाई मैंने इस पर जो है वो डिज़ाइनिंग की है, मुझे उसकी जो है वो चार्जेस चाहिए, अपनी वो वर्किंग की फ़ीस लेता है, अपनी वो उस पर जो भी जो उसमें अपना डिज़ाइन वगैरह बनाता है उसके वो चार्जेस पे जो है वो आपको चार्ज करता है, ठीक है। इसी तरह जब आप spot trading कर रहे होते हो तो जब आप बिटकॉइन बाय करोगे 40,000 पर, तो वो जो आपको एक्सचेंज ऑफ़र कर रही है वो आपसे कुछ अमाउंट जो है वो चार्ज करेगी। मीन्स उसे अगर आप 40,000 की शॉपिंग कर रहे हो तो उसमें आपको 100 रुपया या 1,000 रुपया आपको उसमें फ़ी देनी पड़ेगी। ये अब डिपेंड करता है कि आप कौन सी एक्सचेंज पर जा रहे हो जो कि कम फ़ी लेती है और कौन सी एक्सचेंज ज़्यादा सेफ है। इस पर भी हम जो है वो आगे जाकर बात करेंगे। I hope कि आपका spot trading को लेकर कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो गया होगा। इसमें कोई भी वक्त मुकर्रर नहीं होता कि आपने फ़िक्स टाइम के लिए इसको अपने वॉलेट में रखना है। अगर उस टाइम से ज़्यादा रखेंगे तो कोई चार्जेस आपको पे करने पड़ेंगे, कोई भी नहीं। आप इसको एक साल के लिए भी अपनी एक्सचेंज पर रख सकते हैं और एक से ज़्यादा भी रख सकते हैं। स्पॉट वॉलेट में आपको कोई भी फ़ी नहीं पे करनी पड़ रही आज के इस टाइम में, आज की जो डेट है जिस टाइम पर ये वीडियो पब्लिश हुई है। इसके बाद रूल्स चेंज हो जाते हैं एक्सचेंजेस के, या कोई ऐसा रूल आ जाता है कि जिसमें स्पॉट वॉलेट में भी आपको पे करने पड़ेंगे, तो वो मैं नहीं कुछ भी कह सकता उसके बारे में। तो अभी आपको कोई भी टैक्स पे नहीं करना पड़ता, कोई भी इंटरेस्ट जो है वो spot trading में आपको पे नहीं करना पड़ता। जस्ट आपको माइनर सी फ़ीस देनी पड़ती है जब भी आप कोई चीज़ परचेज़ करते हो या उसको सेल करने लगते हो, बस इतनी सी बात है। I hope कि आपको spot trading का जो कंसेप्ट मैं क्लियर करना चाहता था वो आपको क्लियर हो चुका होगा, और जिनको spot trading के बारे में नहीं था पता उनको भी अब जो है वो सारे डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो चुके होंगे। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हम प्रैक्टिकल करेंगे, आपको इसकी लिमिट्स के बारे में बताऊंगा कि अगर आप किसी ऑफिस में मसरूफ़ हैं या कोई काम कर रहे हैं या आप सो गए हैं तो आपने अगर कोई बाइंग पर प्राइस बताई है कि इस प्राइस पर अगर ये कॉइन आता है तो आप उसको कैसे परचेज़ कर सकते हैं। एग्जाम्पल के अगर गोल्ड जो है वो 35 आपको 1 लाख पर रेट चल रहा है और आप कहते हो कि यार जब ये 50,000 पर आएगा तो मेरे पास इतने पैसे हैं, ये ऑटोमेटिकली इससे बाय हो जाए। तो इस तरह की सिचुएशन जो है वो हमें क्रिप्टो के इस फील्ड में देखने को मिलती है। सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस जो हैं ये ऑफ़र करती हैं कि आप जो है उसमें लिमिट्स लगा सकते हो बाय की भी और सेल की भी, और इसमें हम लॉस से कैसे बच सकते हैं वो भी आपको समझाऊंगा। सारे कॉन्सेप्ट इंशाल्लाह आपके क्लियर होंगे। आपने क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, नीचे बेल आइकन साथ में आएगी, बेल आइकन पर क्लिक करके आपने बेल ऑल नोटिफिकेशन दबा देना ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको सबसे पहले मिलें और आप उससे फ़ायदा हासिल कर सको। और टेलीग्राम का ग्रुप लाजमी ज्वाइन करना, वहाँ आपको अपडेट्स और न्यूज़ वगैरह जो है वो मिलती रहती हैं, जो कि क्विक अपडेट्स होती हैं, जो कि आपको वीडियोज़ की सूरत में नहीं दे सकते। तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप उस टेलीग्राम के ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें, वहाँ आपको काफ़ी जो है इन्फॉर्मेशन ऐसी मिलेगी जिससे आप फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।